तापमान बढ़ने से गेहूँ के उत्पादन में आ सकती है कमी। इस बार उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश में किसानों ने गेहूँ की बम्पर फसल बोई है। इसके चलते इस रबी सीजन में गेहूँ की बुआई का रकबा पिछले साल के मुकाबले बढ़ गया है। 12 जनवरी तक देश में गेहूँ की खेती का रकबा 336 लाख छियानवे हजार हेक्टेयर था, जबकि पिछले साल इसी अवधि में यह आंकड़ा 335 लाख सतासठ हजार हेक्टेयर था। इसीलिए सरकार ने इस साल 114 मिलियन टन गेहूँ उत्पादन का लक्ष्य रखा है। इसी बीच तापमान बढ़ोतरी ने किसानों की चिंताएँ बढ़ा दी हैं। दरअसल ठंड गेहूँ की फसल के लिए काफ़ी लाभदायक होती है। ठंड के कारण गेहूँ तेजी से बढ़ता है, लेकिन अब फरवरी का महीना अपने अंतिम पड़ाव पर है और गर्मी दस्तक देने को है। इस बीच तापमान में भी बढ़ोतरी दर्ज की गई है, जिससे किसानों की चिंताएँ बढ़ गई हैं। तापमान बढ़ने से गेहूँ की फसल पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, जिससे इसकी पैदावार में कमी दर्ज की जा सकती है। Bureau report, market times TV.